दोस्तों XUV700 को X shape LED tail lamp के साथ काफ़ी सारी इमेजेस, वीडियोस इंटरनेट पर वायरल हो रही हैं। Mahindra XUV 700 की X shape LED tail lamp को नाइट के समय देखा गया है, जो कि रियल प्रोफाइल से देखें तो काफ़ी ज़्यादा कूल और बेहतर लग रही हैं। और दोस्तों मेरा तो ये मानना है कि Mahindra XUV 700 2021 की सबसे ज़्यादा हाईटेक SUV होने वाली है। और जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि XUV 700 के अंदर आपको 8 ऑटोनोमस ड्राइविंग असिस्टेंस फीचर्स मिलने वाले हैं, जो कि इस सेगमेंट में सबसे ज़्यादा हाईटेक है। और अगर कंपेयर किया जाए टोयोटा फॉर्च्यूनर और फोर्ड की इंडेवर से, तो इन दोनों गाड़ियों से ज़्यादा हाईटेक फीचर्स आपको XUV700 में मिल जाते हैं। XUV700 के अंदर कौन से ऑटोनोमस ड्राइविंग असिस्टेंस फीचर्स मिलने वाले हैं, और इस वीडियो को पूरे एंड तक देखना। और अगर मैं अपना खुद का ओपिनियन बताऊं तो मैं XUV700 का बहुत बड़ा फ़ैन हूं, क्योंकि XUV700 अपने सेगमेंट की सबसे ज़्यादा हाईटेक SUV होने वाली है। और मैं इसी कोशिश में लगा रहता हूं कि XUV700 की टाइम टू टाइम अपडेट आपके पास लाता रहूं। और इस SUV ने सारी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का ध्यान अपनी तरफ खींच रखा है। इतने सारे हाईटेक फीचर्स को लॉन्च करने के बाद बहुत सारी वीडियोस और टीजर Mahindra XUV 700 की महिंद्रा ने जारी की हैं, जिसमें साफ साफ बातें दिखाई हैं कि XUV700 इस सेगमेंट की सबसे हाईटेक SUV होने वाली है। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। अब बात कर लेते हैं उन 8 ऑटोनोमस ड्राइविंग असिस्टेंस सिस्टम के बारे में कि XUV700 के अंदर ये फीचर्स किस तरीके से वर्क करेंगे। और पहला है ADAS system. XUV700 के अंदर ADAS system लाने के बाद एक्सीडेंट के चांस बहुत कम हो जाएंगे, क्योंकि ये फीचर्स की मदद से आप बेहतर तरीके से ड्राइविंग कर सकते हैं। ADAS system IEB camera और सेंसर से लैस होता है। अगर आपके सामने कोई गाड़ी खड़ी है तो ये सेंस कर लेता है कि आपने ब्रेक्स अप्लाई किए हैं नहीं किए। अगर आपने ब्रेक अप्लाई नहीं किए हैं तो ऑटोमेटिकली ये अपने आप ब्रेक अप्लाई कर देगा, जिससे कि एक्सीडेंट ना हो सके, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है और काफ़ी कूल फीचर्स है। और ADAS system आपको ग्लोबली मार्केट में काफ़ी ज़्यादा कारों में आपको देखने को मिल जाएगा। और दूसरा है एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल। इस फीचर की वजह से आप अपनी कार की स्पीड लिमिट सेट कर सकते हैं। अगर आपके सामने कोई कार चल रही है तो ये क्रूज कंट्रोल डिस्टेंस बनाकर अपनी स्पीड लिमिट को सेंस करती रहेगी। अगर वो सामने की कार अगर एकदम से रुक जाती है तो यह एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल अपनी ब्रेक अप्लाई कर देगा, जिससे कि एक्सीडेंट ना हो सके। ये जितने भी सारे फीचर्स हैं मोस्टली सेफ्टी फीचर्स दिए हुए हैं इसके अंदर, जिससे कि एक्सीडेंट ना हो सके, इसलिए इसके अंदर इतने सारे फीचर्स दिए हुए हैं। और तीसरा फीचर्स है वो है ब्लाइंड स्पॉट असिस्ट। इस फीचर की मदद से अगर आप अपनी कार ड्राइव कर रहे हो और आप राइट में टर्न लेना चाहते हो, लेकिन अचानक से कोई कार साइड से निकलती है, तो आपको ये बीप के द्वारा या सेंसर के द्वारा आपको, आपको बता देगा कि एक साइड में कार निकल रही है, तो जिससे कि एक्सीडेंट के चांसेस कम से कम हो सके। और चौथा फीचर्स है जो कि बहुत ही ज्यादा बेहतर है, उसका नाम है ड्राउजी ड्राइवर डिटेक्टर। ये फीचर्स अगर आप अपनी कार्स को काफी लॉन्ग टाइम से ड्राइव कर रहे हो और आपने रेस्ट नहीं लिया है, तो ये आपकी ड्राइविंग स्किल को सेंस करके आपको बता देगा कि आपको रेस्ट लेना चाहिए, और आप अपनी गाड़ी स्टॉप कर दो। या तो ये फीचर आपको कॉफ़ी पीने के लिए कहेगा या फिर ये फीचर आपको गाड़ी बंद करने के लिए कहेगा। वैसे ये फीचर्स है बड़ा कमाल का, जो काफ़ी कूल है और बढ़िया भी है। और चौथा है ऑटोनोमस इमरजेंसी ब्रेकिंग। ये फीचर्स कार के अंदर ए ई बी कैमरे से और सेंसर से लैस होगा। ये फीचर एनी टाइम एक्टिवेट रहता है। अगर सामने आपकी कार है या कोई वॉल है, कुछ भी है, अगर आप ब्रेक अप्लाई नहीं करते हो तो आपको ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में ब्रेक अप्लाई करने के लिए कहेगा। अगर आप फिर भी ब्रेक अप्लाई नहीं करते हो तो ये ऑटोमेटिकली ब्रेक अप्लाई कर देगा। और छठा है लेन कीप असिस्ट। इस फीचर की मदद से अगर आप हाईवे पे चल रहे हो सिक्सटी माइल पर आवर की स्पीड से, अगर आपकी कार अपनी लाइन से चेंज होती है तो आपको ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में ब्लिंक करके बताएगा कि आपकी कार लेन से चेंज हो रही है, जो कि काफ़ी बेहतर सेफ्टी फीचर भी है। और सातवां फीचर है high beam assist LED lights, जो कि आप सभी को पता है कि XUV 700 के अंदर बूस्टर हेडलाइट मिलने वाले हैं, जिससे कि हाईवे पर आपकी हेडलाइट्स की रेंज बढ़ जाती है, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है रात को चलाने में। और आखिरी है आठवां पॉइंट, वो है पर्सनलाइज स्पीड वार्निंग सिस्टम, जो कि बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। आपकी कार के अंदर किसी भी एक फैमिली मेंबर की आवाज़ में ये आपको स्पीड कम करने की बोलेगा कि आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा है, प्लीज़ इसको कम कर लीजिए। कुछ इस तरीके से अगर जो भी आपकी फैमिली मेंबर्स की आवाज़ होगी जो रिकॉर्ड करके इसमें डाली जाएगी, आई थिंक कुछ इस तरीके से होगा। तो अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइसिंग की। टोयोटा फॉर्च्यूनर और फोर्ड एंडेवर का जो प्राइस है वो शुरू होता है थर्टी लाख से शुरू होकर थर्टी सेवन लाख रुपये तक जाता है एक्स शोरूम। लेकिन XUV 700 का प्राइस क्या होने वाला है ये अभी तक ऑफिशियली लॉन्च नहीं हुआ है। बताया जा रहा है कि इसका जो प्राइस स्टार्ट हो सकता है वो फोर्टीन लाख से स्टार्ट होकर ट्वेंटी वन लाख रुपीस तक हो सकता है। लेकिन टोयोटा फॉर्च्यूनर और फोर्ड एंडेवर के अंदर भी आपको इतने हाईटेक फीचर्स नहीं मिलते, लेकिन फिर भी इनका प्राइस इतना ज़्यादा हाई है। तो फिर XUV 700 का प्राइस क्या होने वाला है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचती।